और उससे भी बड़ा झटका आपको लगेगा जब इस Subscriber में से कुछ लोग। Hey friends, welcome back to the channel. आज का टॉपिक है Subscribers. यहाँ पर हम बात करेंगे क्या होते हैं ये Subscribers और कौन होते हैं Subscribers. आप एक नया यूट्यूबर हो या इन फ्यूचर यूट्यूबर बनना चाहते हो तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो के किसी भी पोर्शन को स्किप मत करके एंड तक ज़रूर देखना। Subscribers वो लोग होते हैं जो आपको चाहते हैं और उन लोगों के लिए ही आप यूट्यूब में और किसी अदर सोशल मीडिया में टिके रह सकते हो। अदर जो सोशल मीडिया होते हैं यहाँ पर इन लोगों को फॉलोअर्स भी कहते हैं। तो अभी क्वेश्चन है, कौन है ये Subscribers और फॉलोअर्स और क्यों ये लोग आपसे जुड़े रहेंगे। दो तरह का लोग आपसे जुड़े हुए रहेंगे। एक तो व्यूअर्स जो आपके कंटेंट को देखना पसंद करेंगे उसके काम के लिए, और दूसरा Subscribers जो आपके चैनल को सब्सक्रिप्शन करके रखेंगे फ्यूचर में और भी वीडियो देखने के लिए या आपके द्वारा दिया गया वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। पहले यूट्यूब को ही ले लेते हैं, बाद में किसी वीडियो में और अदर जो सोशल मीडिया होता है उसके बात करेंगे। एक नया यूट्यूबर हमेशा खोज में रहते हैं Subscribers के लिए, क्योंकि उसका गोल होता है Subscribers को अचीव करना और पैसे कमाना यूट्यूब से। ये वो भूल जाते हैं कि इसके लिए उसने कितना समय और एफर्ट दिया है। और ये Subscribers ढूंढने के चक्कर में अपने दोस्त या रिलेटिव्स के साथ अपने वीडियो को शेयर करना और उसे ज़ोर ज़बरदस्ती सब्सक्राइब कराना सबसे बड़ा गलती होते हैं। मान लीजिए आप ऐसा करके कुछ Subscribers बना लिए, कितना बनाएंगे आप? सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, उसके ज़्यादा नहीं जा पाएंगे आप। और ये जो Subscriber base आपने बना लिया वो एकदम बेकार बेस हो गया, क्योंकि आप जो कंटेंट बनाते हो, जो कंटेंट हर दिन या हफ्ते में एक बार या हफ्ते में दो बार यूट्यूब में डालते हो, उस कंटेंट से कितना Subscriber का रिलेशन रहेगा ये आपको ढूंढना पड़ेगा। मान लीजिए आपने 50 Subscribers बना लिए और आप बनाते हो यूट्यूब के tips and tricks related video, लेकिन उस 50 लोगों में से कितना लोग यूट्यूब में आना चाहते हैं, यूट्यूब वीडियोस बनाना चाहते हैं, गुड कंटेंट को ढूंढना चाहते हैं और उसको रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, ये तो आपको देखना ही पड़ेगा।
आप देखेंगे पचास में से एक भी आपको नहीं मिलेगा और इनमें से एक भी बंदा आपके वीडियोस को नहीं देख रहा हो तो वो आपका जेन्युइन Subscriber नहीं हुआ। और उससे भी बड़ा झटका आपको लगेगा जब इस Subscriber में से कुछ लोग आपको अनसब्सक्राइब कर देंगे। ऐसा गलती सभी New youtubers करते हैं, मैंने भी किया था और किया था इसलिए मुझे एहसास हुआ है और आपसे ये वीडियो मैं शेयर कर रहा हूँ। देखिए, यूट्यूब एक इंडिपेंडेंट प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप किसी अच्छी टॉपिक को ढूंढकर उसे सजा कर अपनी ऑडियंस के साथ शेयर कर सकते हैं। जो टॉपिक, जो कंटेंट आप यूट्यूब में वीडियो बनाकर डाल रहे हो, उस कंटेंट पर आपका सफिशिएंट नॉलेज होना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल हमें ले लीजिए, मैं क्यों ऐसा वीडियो बनाता हूँ? क्योंकि सॉफ्टवेयर पर हमारा नॉलेज कुछ है इसलिए बनाता हूँ। और ये वीडियो बनाना, इसको एडिट करना, इसको कैसे रिप्रेजेंट करता है ये बताना, ये छोटा-मोटा सॉफ्टवेयर का ही खेल होता है, इसीलिए मैं इस वीडियो बनाता हूँ। क्योंकि असल में मैं एक टीचर हूँ और सिखाता हूँ इससे कई गुना बड़ा सॉफ्टवेयर को यूज़ करना और कुछ क्षेत्र में सॉफ्टवेयर को डेवलप करना। छोटा-मोटा सॉफ्टवेयर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मोबाइल में जो एप्लीकेशंस हम यूज़ करते हैं वो छोटे ही होते हैं और ये छोटा सॉफ्टवेयर्स और एप्लीकेशंस हम मोबाइल में यूज़ करते हैं और ये एप्लीकेशंस को यूज़ करके कैसे आसानी से हम एक वीडियो बना सकते हैं और उसे यूट्यूब में अपलोड कर सकते हैं, यही सिखाना मेरा कंटेंट होता है। अब आप ही डिसाइड कीजिए मेरा Subscriber कौन बनेगा। जो लोग youtubers बनना चाहते हैं वो बनेगा, उसके अलावा कोई नहीं। और मैं ज़ोर ज़बरदस्ती कुछ लोगों को देखकर subscriber base बना भी लिया तो क्या होगा, नुकसान ज़्यादा, लाभ कम होगा, क्योंकि उनमें से वन या टू परसेंट लोग यूट्यूबर बनना चाहेंगे। आशा करता हूँ इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है आपको, और कुछ मिला तो ही आप लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को बनाने के लिए जो जो गियर्स हमने यूज़ किया है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आप चाहें तो वहाँ से परचेस कर सकते हैं। Thank you for watching this video and take care of yourself and your family.